बन्ना गुपता एक पतीक है जारखंड सरकार में एक मंत्री है इसलिए बन्ना गुपता का बहुत महत्व मेरे लिए नहीं है बलकि जिस कैबिनेट पे वो मंत्री है वो कैबिनेट इस तरह का काम होने दे रही है ये महत्व की बात है और मुझे लगता है कि हमारे राजी के ज कि फासन मंत्री पर्षत पर नहीं है ज़ार्खन मुंवक्ति मोचा के जो मंत्री और नहीं है वहां तेक तो माल्य मुखुम्त्री का मघिरदा कर मुझी को पूरolithic का कौई वर्स नहीं है कोई नहीं है जब बात आती है तो कहा जाता है कि कांग्रेस के आला कमान से बात करके कांग्रेस के मंत्रियों के बुस्ताचार के बारे में के वलत कांगा के बारे में सरकार थार महीं के लेगी कि तो दो भावे मट गई है और जिस सरकार में भी कांग्रेस पार्टनर के रूप में रही है उस सरकार को कांग्रेस इसी तरह ना चाहती है सीवू सोरेन जी मुखवंत्री हुए थे 2008-2009 में कांग्रेस के समर्थन से तो कांग्रेस ने भी उनको इसी तरह ना चाहता मधुकोडा को भी कांग्रेस ने इसी तरह ना चाहता आज हमन्प सुरेन की सरकार को भी कांग्रेस इसी तरब से नचा रही है इसके मुखवंत्री को सोचना होगा कि जब تक ये कांग्रेस के साहरे रहेंगे तब तक भरस्ताचार मुखव सरकार नहीं चल सकती है और बन्नागुपता तो इसी के प्रतीक है एक मंत्री है जो उची दाम पर दवाईया खरिदते हैं विधानसवा में शावित हो जाता है जो जो घरवाई नहीं होती है मन्ना गुपता जी अपने हां मेरी वरस्ताचार करते हैं जो घरवाई नहीं होती है अभी मैंने कल मामला उठाया है कि उन्हों ने एक प्रतिबंधित पिस्टॉल अपने पास रखा है और भारत सरकार का ये नियुदेश है कि जिसके पास भी ऐसी प्रतिबंधित पिस्टॉल हो इसको तुरत प्रसासन जब्त करे, जब्त करके जीला के माव खाना में रखवाय यह काम सथ異ह नहीं हो रहा है और मुझे जहाँ तो जानकारी है यह पिस्तॉल जो में खरीदा है प्रक्रवनीस पने के बाद भी और खरिदने के बाद भी जीला में जो आंस में स्टेट होते हैं या उपायूत का जो गोफनी का जाना होता है उसमें जो प्रक्रिया अपनाई जाती है अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना न भूले